हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है। और आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक आपके लास्ट लेक्चर में एक करेक्शन है। तो जो मैंने ये फोर्थ फाइव ईयर प्लान में बताया था गरीबी हटाओ का नारा, ये नारा फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में दिया था, ठीक है। तो आपको ये करेक्ट कर लेना है बस। और ये जो मैंने आपको नोट्स दिए हैं टेलीग्राम में, वहाँ पे मैंने आपको सही करके दिया है। तो चलिएगा अब अपना आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। और आज हम पढ़ने वाले हैं मानव अधिकार आयोग के बारे में। उसमें हम राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग पढ़ेंगे और हम पढ़ेंगे राज्य के मानव अधिकार आयोग के बारे में। तो अब देखते हैं उससे पहले कि मानव अधिकार, ह्यूमन राइट्स आखिर है क्या, ठीक है। अब जैसे ही आप मानव अधिकार आ, सुनते हो तो फिर आपके दिमाग में फंडामेंटल राइट्स शब्द भी आएगा, मौलिक अधिकार। तो इन दोनों के बीच में अंतर भी हम देखेंगे। मानव अधिकार है कि ये अधिकार होते हैं किसी भी बॉर्डर, मतलब कि इंटरनेशनल बॉर्डर के मोहताज नहीं होते, ये सभी को प्राप्त होने चाहिए, ठीक है। अगर आप मानव हैं तो आपके लिंग, जाति, धर्म, राष्ट्रीयता कुछ भी हो, भाषा कुछ भी हो, उस पे ये आधारित नहीं है, उन पे ये भेदभाव किए बिना ये सभी को प्राप्त होते हैं। इसमें आप आ, समझ सकते हो जीवन जीने का अधिकार, स्वतंत्रता से रहने का अधिकार, बोलने का अधिकार, ये सब इसमें आ जाते हैं, ठीक है। मानव अधिकार में जो कि आपको मानव होने की वजह से मिलते हैं। और एक दूसरी तरफ आ जाते हैं हमारे मौलिक अधिकार, ठीक है। मौलिक अधिकारों में क्या होता है कि मौलिक अधिकार में भी इस टाइप के ही अधिकार हैं जो कि मानव अधिकारों से ही कुछ तरह के प्रेरित हैं, जैसे कि आपका हो गया बोलने की स्वतंत्रता, ठीक है, राइट टू इक्वालिटी, ये सब होते हैं। पर ये क्या होता है कि आप जब पढ़ते हो कुछ अधिकारों को तो इनमें कंडीशन लगा दी जाती है कि ये अधिकार सिर्फ भारतीय नागरिकों के लिए हैं, ये इनके लिए हैं, ठीक है। तो इनमें एक कंडीशन लग गई और एक ये संविधान से दिए जा रहे हैं। तो ये तो हो जाते हैं हमारे मौलिक अधिकार। और, और ये मानव अधिकार जो कि किसी लिंग, जाति, राष्ट्रीयता किसी पे भी भेदभाव नहीं करते हैं, कि किसी इंटरनेशनल बॉर्डर पे भी ये डिपेंड नहीं करते हैं, ये सबके लिए होते हैं। तो आ गया होगा अब आपको अंतर समझ। और ये यहाँ पे आप जो यूएन है, यूनाइटेड नेशन है, इसने भी मानव अधिकार की ये परिभाषा दी है, तो आप ये भी देख सकते हैं। इसके बाद में आपको एक चीज और याद रखनी है कि मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा, ठीक है, universal declaration of human rights, जिसे यूडीएचआर भी शॉर्ट में बोला जाएगा, ये करी थी 10 दिसंबर 1948 को। तो अब ये आपको ये इसमें ये डेट याद रखनी है, ये ही दिवस 10 दिसंबर मानव अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ये कब हुई थी? ये 1948 में यूएन द्वारा पेरिस में अपनाया गया था। <coughs> तो ठीक है, आप ये याद रख सकते हो। और कैसे इसे कनेक्ट करके आप याद रख सकते हो कि 1947 में हमारा अपना देश आजाद हुआ था, ठीक है। तो उसी के थोड़े टाइम बाद में आप ऐसे याद रख सकते हो कि 10 दिसंबर 1948 में अपना देश आजाद होने के लगभग डेढ़ साल बाद में एक डेढ़ साल बाद में ये जो मानव अधिकार थे वो दे दिए गए थे। मतलब थोड़े से इवेंट हैं, जो चीज़ है, उन्हें ऐसे कनेक्ट करोगे तो आपको याद हो जाएगा। अब देखिए आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाए, आपने ये, आपको डेट याद नहीं है बट आपने ये इवेंट ऐसे याद कर लिया कि आप हमारा जब भारत आज़ाद हुआ था तो उसके कुछ वर्षों बाद में मानव अधिकार की जो घोषणा थी उसे यूएन द्वारा पेरिस में अपनाया गया, ठीक है। अब आपके ऑप्शंस आ जाते हैं कि ये कब अपनाया गया, तो आपके ऑप्शंस होंगे एक उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ नब्बे और एक उन्नीस सौ अड़तालीस। तो आप सीधा ऑप्शन ऐसे जाके भी पकड़ सकते हो, ठीक है। तो अब इसके बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या होता है कि पेरिस में एक और यूएन की बैठक होती है, यूनाइटेड नेशंस की, और जिसमें कि एक ये पास करते हैं पेरिस सिद्धांतों का समूह, ठीक है, एक रिजोल्यूशन प्रस्ताव टाइप का ये होता है। तो इसमें क्या कहते हैं, ये बोलते हैं कि जो पूरे, मतलब अभी तो हमने पहले तो घोषणा कर दी थी मानव अधिकारों की उन्नीस सौ अड़तालीस में, पर अब उन्नीस सौ इक्यानवे में ये कहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, राष्ट्रीय मानव अधिकार संस्थानों की स्थापना करनी चाहिए हर देश को अपने अपने देश में, ताकि वो अपने देश में अपने जो मानव अधिकार हैं उनका उल्लंघन ना हो और उनका ध्यान रख सके। तो इसी के अंदर, ठीक है, इसी के अंदर हमारा जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है इसी की वजह से वो बनता है और राज्य का भी इसी की वजह से बनता है। तो हम सब वो इसी वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले का आपको हल्का सा आइडिया इसका भी आप रख सकते हैं कि मानव अधिकार परिषद, ह्यूमन राइट काउंसिल, जो कि बनी है हमारी 15 मार्च 2006 में यूएन, यूएन में। इससे पहले इसके जगह पे क्या होती थी, संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार आयोग, यूएन ह्यूमन राइट कमीशन, ठीक है। इन दोनों में क्या अंतर है, इनमें हल्का सा अंतर है कि आयोग की जगह पे यहाँ पे परिषद आ गया है, ठीक है। और आयोग और परिषद में अंतर मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, फिर भी मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ। जैसे ही देखिए, आयोग का मतलब है कि जो इसके मेंबर हैं, जो इसके सदस्य हैं, वो अपॉइंट करे जाएंगे, नियुक्त करे जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे काउंसिल, परिषद का मतलब है कि इसके मेंबर किसी भी तरीके से चुने जाएंगे, ठीक है, वो अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष कुछ भी हो सकते हैं। तो आपको जब भी इनमें फिर भी कोई डाउट आए ना, तो आपको जैसे ही आपको कमीशन और परिषद, ठीक है, या हिंदी इंग्लिश आप नाम समझ लीजिएगा, उस हिसाब से आपको इनमें अंतर करना है। तो आप आयोग का जैसे ही नाम याद आए, आप प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग अपने दिमाग में रखिएगा। और आपको पता है योजना आयोग कैसे नियुक्त किया गया था। और उसके बाद में जैसे ही आपको परिषद याद आई तो मंत्री परिषद, ठीक है, आप लोकसभा, राज्यसभा, ये जो मंत्री परिषद है, इनमें काउंसिल, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, उसे याद रख सकते हैं, और जो कि होती है चुनाव से हमारे यहाँ से चुन के जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको काउंसिल और आयोग में डिफरेंस आपको याद रखना है। तो अब चलिएगा, बढ़ते हैं अपने राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की तरफ, जिसे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन भी कहा जाएगा और जिसके शॉर्ट में इसे एन भी कहते हैं। ठीक है, ये यह एक सांविधिक निकाय है, मतलब कि ये संवैधानिक नहीं है। ठीक है, ये मैंने ब्रैकेट में लिख दिया है, कंफ्यूजन ये शब्द ना करे, ये वैधानिक भी बोलते हैं इसे, ठीक है, सांविधिक को वैधानिक निकाय भी, क्योंकि ये एक कानून के अंदर आके बना है। ठीक है, मैं कई बार आपको बता चुकी हूँ कि दो तरह के निकाय हैं, संवैधानिक निकाय और असंवैधानिक निकाय। असंवैधानिक में भी ये एक तो वैधानिक आ जाते हैं और एक कार्यकारिणी आ जाते हैं। तो ये जो वैधानिक होते हैं इन पे तो होता है कानून का हाथ, ठीक है, और इन पे कोई कानून का हाथ नहीं होता है, और वैधानिक को आप सांविधिक भी बोल सकते हो। ठीक है, तो ये जो हमारा राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है ये बना है हमारा मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत। ठीक है, तो इसी और इसका हेडक्वार्टर हमारा दिल्ली में है और इसी वजह से ये एक वैधानिक आयोग भी है। अब इसकी संरचना देख लेते हैं कि इसकी संरचना है क्या, मतलब कि अब ये आयोग बन गया, इसमें कैसे कैसे व्यक्ति होंगे और किस प्रकार से चुने जाएँगे। तो एक तो होता है इसका अध्यक्ष, ठीक है, और पाँच होते हैं इसमें सदस्य और सात होते हैं इसके पदेन सदस्य। ठीक है, तो अध्यक्ष में होंगे एक सेवा जो अध्यक्ष होंगे, ठीक है, ये अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जो ये वाली इसकी संरचना है ना, इस इसमें संशोधन अभी 2019 में ही किया गया था। एक तो ये आपका करंट से भी आप क्वेश्चन बन गया और एक स्टैटिक का भी बन गया, क्योंकि अभी ये POLITY में ऐड हो चुका है, तो <coughs> इस प्रकार से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसके अध्यक्ष होंगे सेवानिवृत्त जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, जो भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, या तो वो मतलब वो रिटायर होने चाहिए और या सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, ठीक है, जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश। और ये वाला जो और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश वाला जो शब्द है ये अभी 2019 में ही जोड़ा गया है। इससे पहले क्या था कि खाली चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ही इसके अध्यक्ष बन सकते हैं। और ये क्यों जोड़ा गया, क्योंकि chief justice of India retired तो भाई बहुत ही कम होते हैं ना, मतलब कुछ मृत्यु हो जाती है, कुछ रहते हैं, तो इतने नहीं होते हैं कि हर समय पे वो हमारे लिए उपलब्ध रहे, इसलिए ये दूसरा वाला ऑप्शन भी इसमें दे दिया गया है। और इसमें पाँच सदस्य भी होते हैं, ठीक है, ये अभी पाँच सदस्य 2019 में करे हैं, उससे पहले ये चार थे, ठीक है। और अब इसको आपको पाँच सदस्यों को दो प्लस थ्री करके मतलब हल्का सा इसका आइडिया रखना है, इतना डिटेल में घुसना नहीं है। तो इसमें क्या है कि इन तीन में से एक कम से कम महिला होनी चाहिए और ये जो बाकी दो हैं, ठीक है, आपको ये बाकी जो दो दिख रहे हैं इनमें क्या होगा कि इनमें एक कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्याय, इसमें एक उच्चतम न्यायालय में कार्यरत या कोई सेवानिवृत्त जज होना चाहिए, ठीक है, और ऐसे ही इसमें एक हाई कोर्ट का होना चाहिए। बस आपको इतना सा हल्का सा आइडिया रखना है, बाकी बस आपको जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखना है कि इसमें कम से कम एक महिला होनी चाहिए।
और इसमें सात पदेन सदस्य हैं, मतलब कि वो दूसरे पद पे होने की वजह से वो यहाँ पे सदस्य बन जाते हैं। और वो किस किस के सदस्य हैं, देखिए इनमें अभी कुछ ऐड हुए हैं, ये पहले चार थे तो तीन इनमें 2019 में जोड़े गए हैं, तो इसीलिए ये वाली जो इसकी संरचना है ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। और इसमें आपको हल्का सा आइडिया रखना है, ये नहीं कि आप सातों के साथ को रटने बैठ जाओ, वैसे आप एक बार देखोगे तो ये आ, समझ हो, हो जाएगा और याद आ जाएगा। तो इसमें कौन होंगे, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, और दूसरे होंगे national commission for scheduled national commission for scheduled caste, ये मैं पढ़ा चुकी हूँ, एनसीएसटी, ये स्केड्यूल्ड ट्राइब के लिए होगा, और ये बैकवर्ड क्लास के लिए राष्ट्रीय महिला आयोग, और एक इसमें होंगे राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष, और इसमें होंगे अगले दिव्यांगजनों संबंधी मुख्य आयुक्त। ठीक है, आ गया होगा इसकी थोड़ी आपको संरचना समझ। अब इसके बाद में ये देखते हैं कि इनकी नियुक्ति कौन करते हैं, मतलब ये अध्यक्ष और सदस्य इनको नियुक्त कौन करेगा। तो देखिए ये भी अभी इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि ये करंट अफेयर में था। तो इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक समिति गठित करते हैं जो एक जिसमें छह सदस्य होते हैं, <coughs> और उस समिति के जो हेड होंगे वो होंगे हमारे प्रधानमंत्री जी। ठीक है, और इसमें क्या होंगे, एक लोकसभा के अध्यक्ष होंगे और राज्यसभा के उपसभापति होते हैं। ठीक है, यहाँ पे याद रखना है राज्यसभा के उपसभापति होते हैं, ना कि सभापति। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और जो लोकसभा और राज्यसभा इन दोनों में जो मुख्य विपक्षी दल के नेता होंगे वो होंगे इस वाली समिति में, और एक हमारे केंद्रीय गृह मंत्री। तो आ गया होगा आपको समझ कि जो इनकी छह सदस्यीय जो समिति होगी जो कि इनको नियुक्त करेगी राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के सदस्यों को और अध्यक्ष को, उसमें छह सदस्य राष्ट्रपति द्वारा गठित करे जाएंगे समिति में। तो एक तो प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष और राज्यसभा के उपसभापति, और लोकसभा और राज्यसभा में विपक्षी दल के नेता और केंद्रीय गृह मंत्री। ठीक है, अब आगे देखते हैं और इनका कार्यकाल देखते हैं कि इनका कार्यकाल क्या होगा। ठीक है, तो इनका कार्यकाल होता है या तो तीन वर्ष या सत्तर साल। ठीक है, या तो तीन वर्ष या सत्तर साल, और ये भी अभी चेंज किया गया है तो इसीलिए आपको ये भी याद रखना है। और देखिए इन, इनका और एक और क्या है कि एलिजिबल है रीअपॉइंटमेंट के लिए, मतलब कि दोबारा से ये इसके सदस्य या अध्यक्ष बन सकते हैं। पर आपको यहाँ पे एक चीज याद रखनी है कि केंद्र सरकार या राज्य सरकार में किसी भी पद के योग्य नहीं है। मतलब ये क्यों नहीं है कि ये केंद्र सरकार या राज्य सरकार में इनको मंत्री वगैरह नहीं बनाया जा सकता है, आप इस हिसाब से समझ सकते हो। ये इसलिए है ताकि ये जब अपने पद पे हैं एनएचआरसी में तो वहां पे ये निष्पक्ष रूप से काम कर सके, वरना तो इनको लालच दिया जा सकता है कि सरकार बोल सकती है कि आप हमारे पक्ष में काम करिएगा और हम आपको बाद में जाके मंत्री वगैरह कुछ बना देंगे। तो आ गया होगा आपको समझ। और अब इसकी कुछ आ, ये देख लेते हैं इसकी कार्य प्रणाली क्या है कि ये किस आधार पे काम करती है। तो देखिए इनको सिविल न्यायालय वाले सारे अधिकार मिलते हैं।
<coughs> सॉरी, मैं आपको अधीनस्थ न्यायालय में मैंने आपको पढ़ाया था ना कि ये एक इधर होते हैं सिविल न्यायालय और इधर होते हैं क्रिमिनल, ठीक है, मतलब कि दीवानी अदालत, फौजदारी अदालत। तो इधर जो दीवानी अदालत होती है, जो उसके सारे अधिकार इनको होते हैं एनएचआरसी को। और देखिए ये उन्हीं मामलों में जांच कर सकते हैं जिनको घटित कम से कम एक वर्ष हुआ हो, मतलब कि एक साल के अंदर अगर कोई मामला इनके पास में पहुंच जाता है या ये उसका संज्ञान ले लेते हैं तो ये उसी में <coughs> सॉरी उसी में जांच कर सकते हैं। बाकी उसके अलावा अगर एक साल से पुराना मामला हो जाएगा तो इन ये जो एनएचआरसी है उस पर इनको जांच करने का कोई अधिकार नहीं है, ठीक है। और एक और पॉइंट है कि अगर ये किसी व्यक्ति को इन्होंने पाया कि इसने मानव अधिकारों का उल्लंघन किया है, ठीक है, तो ये इसको कोई दंड या सजा नहीं दे सकते हैं, बस ये सरकार को सुझाव दे सकते हैं, रिपोर्ट बना के दे सकते हैं कि ये फलाना व्यक्ति, ये ऑर्गेनाइजेशन, ये संगठन मानव अधिकारों का उल्लंघन कर रहा है, तो आप इसको देखिए। और जो ये सलाह देंगे सरकार को, वो सरकार पर बाध्य नहीं होगी, सरकार की मर्जी है वो सलाह माननी है या नहीं माननी है, ठीक है। और इसमें यह भी है साथ साथ में कि किसी को सजा नहीं दे सकते हैं तो पीड़ित की किसी प्रकार से मदद करने का प्रावधान भी इनके पास में नहीं है कि किसी की आर्थिक वगैरह मदद कर सकें। तो आप देख सकते हो, मतलब संस्थान है, मानव अधिकारों पे ध्यान देता है, उल्लंघन देखता है, पर इसकी कुछ आ, क्या बोले, इसकी कुछ कमियां हैं कि ये एक साल तक ही सिर्फ देख सकते हैं, ठीक है। और दूसरी क्या है इनकी कि ये क्या कर सकते हैं, ये किसी तरह की सजा नहीं दे सकते हैं या किसी तरह की आर्थिक मदद नहीं कर सकते हैं, मतलब कि इनको आयोग बनाया है बट इनको थोड़ी शक्तियां कम है। और अब आप एक व्यक्ति का नाम ऐसा बता सकते हो मेरे को कि जिन जिन्होंने मानव अधिकार के क्षेत्र में बहुत सारा काम किया है और जो जेल में भी गए थे कई साल, ठीक है, और जो कि एक साउथ अफ्रीका से आते हैं और जो महात्मा गांधी जी से काफ़ी प्रभावित थे और उनकी 2013 में अभी मृत्यु हुई थी। अब मैंने आपको इतना बता दिया तो आप उनका नाम भी बता सकते हो। और उन्होंने रंग भेद की नीति के खिलाफ भी आंदोलन किया था, ठीक है। तो अब तो आप बता ही सकते हो, इतनी मैंने आपको इतनी सारी हिंट दे दी है। अब हमने पढ़ लिया राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग। अब हम पढ़ेंगे राज्य मानव अधिकार आयोग, स्टेट Human rights commission, जिसे शॉर्ट में एसएचआरसी भी बोला जाएगा। जैसे अभी आपने बिल्कुल पढ़ा केंद्रीय मान, मानव अधिकार आयोग, वैसे ही ये वाला जो नियम है मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम है उन्नीस सौ तिरानवे का, ये ये भी प्रावधान करता है कि राज्य केंद्र के साथ साथ में राज्य में भी मानव अधिकार आयोग का गठन होना चाहिए। और ये जांच उन ही विषयों पे कर सकता है जो कि विषय या तो राज्य सूची में आते हैं या किसी समवर्ती सूची में आते हैं, ठीक है। तो ये जांच उन्हीं पे करेगा जो विषय राज्य सूची या समवर्ती सूची में आएंगे। और इनकी संरचना आप देख सकते हो कि अध्यक्ष होंगे और दो इनके सदस्य होंगे, ठीक है, जो हमने पहले देखे उसका और इनके सदस्यों को कंफ्यूजन नहीं करना है। और इनका कार्यकाल या तो तीन साल होगा या सत्तर वर्ष। अब ये अध्यक्ष कौन होते हैं? अध्यक्ष सेवानिवृत्त हो सकते हैं, या तो हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होंगे या हाई कोर्ट के न्यायाधीश होंगे। और ये वाला प्रावधान अभी जो ये है, ये हाई कोर्ट के न्यायाधीश वाला, ये सेवानिवृत्त वाला, ये अभी 2019 में ही जोड़ा गया है। तो और आप अब यहाँ पे जैसे हमने आपको केंद्र में पढ़ाया था कि इनको नियुक्त करने के लिए, इनको, इनके नाम सजेस्ट करने के लिए जैसे वहाँ पे प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक समिति बनी थी, ऐसे ही यहाँ पे राज्य में गवर्नर बनाएँगे सीएम की अध्यक्षता में समिति, ठीक है। और इस समिति में प्रमुख रूप से राज्य के मुख्यमंत्री होंगे, इनके अलावा विधानसभा के अध्यक्ष, राज्य के गृह मंत्री तथा राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता, ठीक है, अन्य सदस्य के रूप में होते हैं जो इनके नाम सजेस्ट करेंगे। तो आपको अब यहाँ पे क्या चीज याद रखनी है कि जो नियुक्ति होती है, ठीक है, एनएचआरसी मतलब ये राष्ट्रीय हो गया और ये राज्य वाला हो गया, तो नियुक्ति तो इनके अध्यक्ष और सदस्य की राष्ट्रपति करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे करेंगे गवर्नर। पर अगर इनको इनके पद से हटाना हो तो यहाँ पे तो राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है और यहाँ पे भी राष्ट्रपति के द्वारा ही हटाया जा सकता है। मतलब कि जो हमारे राज्य के मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्य हैं उनको नियुक्त तो गवर्नर कर सकते हैं, पर उनको हटा वो नहीं सकते हैं, उनको हटा सिर्फ राष्ट्रपति ही सकते हैं, ठीक है। और इनकी कुछ परिस्थितियाँ होती हैं हटाने की कि या तो वो दिवालिया हो या अपने कार्यकाल के दौरान उसने किसी सरकार के लाभकारी पद पे वो रह चुका हो, या उसका दिमाग और शारीरिक रूप से वो सही ना हो, मानसिक अवस्था उसकी सही ना हो, या किसी अपराध में वो पाया गया हो, ठीक है। तो ऐसा इस वाले केस में क्या होता है, राष्ट्रपति जाँच के लिए अगर इन पे ऐसे आरोप लगते हैं तो राष्ट्रपति जाँच के लिए उच्चतम न्यायालय में भेजते हैं कि उच्चतम न्यायालय को बोलते हैं कि आप जाँच करिए, और यदि उच्चतम न्यायालय जाँच के उपरांत मामलों को सही पाता है तो राष्ट्रपति को सलाह देते हैं और उसके बाद में राष्ट्रपति इनके सदस्यों को हटा सकते हैं। मतलब कि दोनों के सदस्यों को हटाने का सेम तरीका है, एनएचआरसी के भी और एसएचआरसी के भी, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे टेबल में अपडेट कर देना है कि ये राज्य मानव अधिकार आयोग और राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग ये दोनों वैधानिक निकाय हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि ये कानून से बने हैं, ठीक है। और कानून कौन से बने अभी आपको बिल्कुल बताया है। और यहाँ पे ये दोनों हम कल पढ़ चुके थे, ये हो जाते हैं हमारे कार्यकारिणी कार्यकारिणी निकाय, क्योंकि ये एक एग्जीक्यूटिव के संदेश के द्वारा बने हैं, इनके कमर पे किसी कानून का हाथ नहीं है। अब इसके बाद में हम एक और टॉपिक देख लेते हैं, बहुत ही छोटा सा है और बहुत इजी होने वाला है कि केंद्रीय सूचना आयोग और राज्य सूचना आयोग दोनों को एक साथ में पढ़ेंगे। इसे इंग्लिश में कहा जाएगा सेंट्रल Information Commission और स्टेट Information Commission. आपने आरटीआई सबने पढ़ा होगा, आरटीआई एक्ट जो आरटीआई सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 है, उसमें आप सरकारी ऑफ़िस या इन सब के बारे में कोई भी सूचना ले सकते हैं। जैसे आप अपनी भर्तियों के बारे में, किसी के बारे में भी तो उन सूचनाओं को देने के लिए केंद्र स्तर पर है सेंट्रल Information Commission और स्टेट स्तर पे है स्टेट Information Commission, ठीक है? तो ये भी क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, इनमें भी अभी 2019 में कुछ संशोधन किया गया है तो ये करंट का क्वेश्चन भी हो जाता है और ये आपका स्टैटिक POLITY का भी क्वेश्चन हो जाएगा यहाँ से। तो ये देखिए, ये इन दोनों का जो, इनके पद का जो गठन है, वो सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत है। तो अब आप कह सकते हो कि ये दोनों वैधानिक निकाय हैं तो इन दोनों के नाम कहाँ पे लिखे जाएँगे? यहाँ पे, ठीक है? तो आप अपडेट कर लीजिएगा अपनी टेबल को यहाँ पे। अब आगे देखते हैं, अब इसको बनाया किसके अंदर है? सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंदर केंद्र वाले को भी और हमारे राज्य वाले को भी। अब इनकी संरचना देख लेते हैं। तो एक तो होते हैं हमारे मुख्य सूचना आयुक्त और एक होते हैं दस होते हैं इनकी हेल्प करने के लिए सूचना आयुक्त, ठीक है? चीफ Information कमिश्नर बोला जाएगा इनको और इनको Information कमिश्नर, ठीक है? और ऐसे ही सेम हमारे राज्य में होंगे, यहाँ पे राज्य मुख्य सूचना आयुक्त हो जाएँगे, ठीक है? और यहाँ पे हमारे सूचना आयुक्त, और जो कि दस होंगे इनकी मदद करने के लिए। अब देखिए वर्तमान में मैंने इनका नाम लिखा है कि कौन है वर्तमान में, श्री विमल जुल्का। और ये आपको फ्यूचर में चेंज भी हो सकते हैं, इसीलिए मैं आपको वर्तमान में जो होते हैं व्यक्ति उनके नाम आपको खुद ही मैं लिखने के लिए कमेंट सेक्शन में बोलती हूँ, ताकि आप फ्यूचर में भी ये वीडियो देखें, कभी भी देखें तो आप अपने हिसाब से उस नाम को अपडेट करते रहें। तो आप जब भी वीडियो देख रहे हैं ये, तो ये वाला नाम एक बार अपडेट करके आप चेक कर सकते हैं। तो आप ये अभी तो फिलहाल कैसे भी याद रख लो, कैसे याद रख सकते हो बिमल जुल्का को। आप आजकल न्यूज में विनोद विनोद शब्द बहुत चल रहा है, तो आप उसे उससे भी कनेक्ट करके इस बिमल जुल्का को याद रख सकते हो, ठीक है। और इनको क्या है कि पुनर्नियुक्ति के पात्रता नहीं है, मतलब कि इनको इन्हीं, अगर वो पहले चीफ Information कमिश्नर रह चुके हैं तो वापस से इनको उसी पद पे नहीं बिठाया जाएगा। और सेम आप इधर याद रखोगे कि इनको पुनर्नियुक्ति नहीं मिल सकती। और जब अभी हमने स्टेट वाले में, मानव अधिकार आयोग वाले में और केंद्रीय और राज्य वाले अधिकार आयोग वाले में हमने पढ़ाई कि वहां पे उन्हें पुनर्नियुक्ति मिल सकती है, मतलब कि रीअपॉइंटमेंट हो सकता है, ठीक है, बट यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि ये निष्पक्षता बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे तो और ज्यादा निष्पक्षता की जरूरत है आरटीआई से इंफॉर्मेशन देने की। और आपको पता है कि 2005 से हम जो सिटीजन हैं, भारत के नागरिक हैं, खुद को बहुत एम्पावर, मतलब कि खुद को आ, कि हमारे पास में भी कोई शक्ति है, इसी से आरटीआई की वजह से ही महसूस करते हैं। और आप जो भी आ, चाहो, कुछ कंडीशंस हैं, कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं, उनके अलावा आप सरकार से कुछ इंफॉर्मेशन ले सकते हो। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है, तो ये देखिए इसमें जो 2019 में जो इसके नियमों में बदलाव किया है ये वो है। और ये मैंने आ, इसका जो स्क्रीनशॉट है ये ये मैंने सरकार की वेबसाइट पीआरएस लेजिस्लेचर से लिया है, जिसपे कि वो सरकार के जो भी बिल वगैरह आते हैं तो उनको लिख के यहाँ पे उनका पूरी तरह से डिटेल्ड एनालिसिस करके डालते हैं। तो ये इंग्लिश में कोई बात नहीं है, मैं आपको हिंदी में इसको बताऊँगी। और बाकी देखिए, अभी ये कई बुक में थोड़ा इसका आपको अलग लिखा हुआ दिखा मिलेगा यहाँ पे, ठीक है? बट आपको ये देखना है क्योंकि ये 2019 अक्टूबर का है और मे बी वो बुक लक्ष्मीकांत का छठे एडिशन में भी ये थोड़ा यहाँ पे अलग लिखा हुआ है। तो वो वो उस हिसाब से क्योंकि ये वाला बिल था, ये जुलाई 2019 में आया था, बट ये पास होते होते जो पूरी, पूर्ण रूप से पास हुआ और जो इसमें परिवर्तन हुए, ठीक है, तो ये 2019 अक्टूबर में जाके हो गए थे। तो आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि जब बिल आता है ना, तो वो ये नहीं कि वो एग्जैक्ट जैसा बिल आया, जो उसके शब्द हैं वही पास होके वो कानून बन जाता है, मतलब कि विधेयक, ठीक है, विधेयक जैसा है वैसा कानून नहीं बनता है, कभी-कभी उसमें कुछ चेंज परिवर्तन भी हो जाते हैं। तो अब देखते हैं कि इनकी जो टर्म है, जो इसका कार्यकाल है, वो जो चीफ Information कमिश्नर, ठीक है, जो मुख्य सूचना आयुक्त है, ठीक है, ये तो हमारे केंद्र लेवल पे हो गए, और जो आईसी Information कमिश्नर ये होते हैं हमारे राज्य लेवल पे, ठीक है। तो इनका टर्म था पहले पांच साल, जो कि 2005 के कानून के तहत था, बट ये 2019 के कानून के तहत का क्या किया गया कि इनका टर्म है, ठीक है, वो पांच साल की जगह पे तीन साल कर दिया गया है। इसीलिए आपको अब ये याद रखना है और क्वेश्चन बन सकता है, पूरे पूरे चांसेस हैं यहाँ से क्वेश्चन बनने के, क्योंकि अगर आप थोड़ा भी उस टाइम पे करंट अफेयर फॉलो कर रहे होंगे तो ये काफ़ी न्यूज़ में था, इस पे काफ़ी बहस भी चली थी कि इस हिसाब से तो केंद्र सरकार इनकी जो टाइम ड्यूरेशन है वो कम करके इनकी शक्तियाँ छीन लेगी। और देखिए पहले जो इनका पद था, ठीक है, तो जो सी आई सी, ठीक है, इसका पद था वो इसके बराबर था जो हमने आपको मुख्य निर्वाचन आयुक्त अधिकारी जो मैंने आपको इलेक्शन कमिश्नर में पढ़ाया था, ये उसके बराबर होते थे। ये मुख्य निर्वाचन आयुक्त के बराबर इनकी अधिकारी जो उनके बराबर इनकी पावर थी, और आईसी की पावर होती थी निर्वाचन आयुक्त अधिकारी के बराबर। पर इस वाले जो कानून है, इस वाले जो रूल्स हैं जो नए 2019 में आए, उस उस वाले जो उनके बराबर होती थी उस वाली चीज को भी इस कानून से हटा दिया गया है। तो ये था इसमें कुछ थोड़ा याद करने को, और हल्का सा ही है, ज़्यादा हार्ड नहीं है ये जो आज वाला लेक्चर है, बस आपको एक बेसिक आइडिया रखना है। और जो इसमें जो फैक्ट है वो चार पांच फैक्ट ही हैं पूरे चैप्टर में, जो ये जितना भी आज लेक्चर पढ़ा है याद रखने वाला, तो आप वही चार पांच फैक्ट किसी भी पेज पे एक जगह लिख के रख सकते हो। और धन्यवाद वीडियो यहाँ तक देखने के लिए। अगर आपको पसंद आती है तो आप लाइक कर सकते हो, और नहीं आती है पसंद तो डिसलाइक करके कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और अभी हमारा इसमें जो हमारी असंवैधानिक निकाय हैं, इसमें अभी एक हमारा टॉपिक बचा है सीबीआई, ठीक है, और लोकपाल और लोकायुक्त, हम वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। और धन्यवाद, आपका दिन अच्छा हो।